हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand assistant public prosecution officers exam 2010 के पेपर वन को हम यहाँ डिस्कस करेंगे, जो कि General Studies का पेपर है। अगर आप Uttarakhand पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा कंडक्ट कराई गई किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को हम देख लेते हैं तो ये एक आइडिया लग जाता है कि हमें किस तरह से आ, अपनी तैयारी को करना है, अपनी पढ़ाई को करना है, आ, उसी के अनुसार अपना आ, आगे की रणनीति फ्रेम कर सकते हैं। आ, ये पब्लिक प्रोसिक्यूशन ऑफिसर का एग्ज़ाम जो हुआ था उसका पेपर है। आ, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे Uttarakhand पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या Uttarakhand APO की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए वीडियो यूज़फुल होने वाला है। तो इसको आप ज़रूर पूरा देखिए और इसके पेपर को समझ लीजिए कैसे पेपर आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, in which one of the following specialised agencies represents sorry representative of the governments, employers and workers participate. तो इसका सही जवाब हो जाएगा आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। जैसा कि आपको पता है कि आईएलओ की स्थापना जो हुई थी 11 अप्रैल 1919 को हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है, यानी स्विट्जरलैंड में है। इसका मेन मोटिव जो था श्रमिकों की स्थिति में सुधार लाना और उनके जीवन स्तर को ऊंचा करना, यानी उनके जीवन स्तर में सुधार लाना इसका मेन मोटिव था। 1969 में इस संगठन को उसकी 50वीं वर्षगांठ पर शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था, ये भी आपको याद रखना है। तो आईएलओ वेरी इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर भी आपको पता होना चाहिए, जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, what was to be discussed at the Copenhagen summit held in December 2009। इसमें किस पर फोकस किया गया था? तो इसमें क्लाइमेट चेंज पर बात की गई थी, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where lies the headquarter of SAARC. SAARC का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा काठमांडू। तो इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर काठमांडू है। इसकी स्थापना 7-8 दिसंबर 1985 में की गई थी। इसका फुल फॉर्म होता है the South Asian Association for Regional Cooperation, यानी सार्क। और इसके सदस्य देश कौन-कौन से हैं? भारत है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान है। तो इन सब चीज़ों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, question number three. Question number four देख लीजिए, फिजी आइलैंड लाइज इन, यानी फिजी आइलैंड कहाँ पर है? तो ऑस्ट्रेलिया में है, यानी ऑस्ट्रेलिया के पास कह सकते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Saina Nehwal a Padmashri awardee is associated with, यानी साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है यहाँ पूछा गया है, जिनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। तो ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है Indian Council of Research is located in, जो इंडियन काउंसिल ऑफ रिसर्च है वो कहाँ लोकेट है? तो ये है न्यू दिल्ली, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, इन 2010 परिमार्जन नेगी जो थे रिसीव्ड किया था, इनको कौन सा अवार्ड मिला था परिमार्जन नेगी को? तो इनको मिला था आ, ये अर्जुन अवार्ड, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टेफ्लॉन, टेफ्लॉन क्या है यहाँ पर पूछा गया है, तो एक प्रकार का प्लास्टिक होता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, Teflon is a plastic. Next question है the black rust disease of wheat is caused by, तो ये होता है पुसिनिया ग्रेमिनिस, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसकी वजह से जो गेहूं है उसमें ब्लैक रस्ट नामक डिजीज हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which one of the following statement is correct about the titanium. Titanium के बारे में पूछा गया है, तो यह एक प्रकार का मेटल है जो कि डिफेंस मटेरियल को प्रोड्यूस करने में यूज़ किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, it is a metal which is used in the production of defence material. Option B इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है diabetes is caused by the dysfunction of, तो यहाँ पर पैंक्रियाज जो होता है उसके डिसफंक्शनिंग की वजह से आपका डायबिटीज़ हो जाता है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number twelve, the disease caused due to the vitamin D deficiency. तो विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है पूछा गया है, तो ये रिकेट्स नामक बीमारी हो जाती है। यहाँ पर ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। विटामिन डी का जो केमिकल नेम है कैल्सीफेरॉल है, इसका केमिकल नेम कैल्सीफेरॉल है। ये बच्चों में रिकेट्स नामक बीमारी हो जाती है जिसमें कि उसका पैर वैर टेढ़ा हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है हड्डियाँ, तो ये आपका कैल्सीफेरॉल यानी विटामिन डी है। और ये जो पाया जाता है मछली कृत तेल, दूध, अंडे या आपका कह सकते हैं सनलाइट, सूरज की किरणें, उसमें भी ये पाया जाता है। तो आ, उसको खाते हैं तो रिकेट्स की बीमारी कम होती है, यानी होने की संभावना नहीं रहती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है where among these places the sun will set earliest. Sun सबसे अर्लीस्ट में सेट होता कहाँ पर, इन दिए गए ऑप्शन के हिसाब से आपको देखना है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा डेका। डेका में जो है सबसे अर्लीस्ट सेट जो होता है सेटअप होता है, मतलब डूबता है। अगला क्वेश्चन है question number fourteen, which one of these is not a viral disease. तो ये मलेरिया है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा क्योंकि ये मच्छरों के काटने से होता है। यहाँ पर हमें ऑप्शन में कुछ गड़बड़ी लग रहा है क्योंकि डेंगू भी जो है मलेरिया मच्छर के काटने से होता है और मलेरिया भी, तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन सही लग रहा है हमें, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन बी मान के चलिए। अगला है the chemical name of vitamin C. Vitamin C का केमिकल नेम पूछा गया है, तो यह होता है एस्कॉर्बिक एसिड, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
विटामिन सी जो है इसका केमिकल नेम एस्कॉर्बिक एसिड है। आ, इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है या मसूड़ों में फूल जाता है, सूजन आ जाता है। इसको आ, इससे बचाव के लिए क्या करते हैं, आ, जो खट्टे चीज़ होते हैं जैसे नींबू है, संतरा है, नारंगी, टमाटर या खट्टे पदार्थ, इनका सेवन किया जाए, इनको खाया जाए तो विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है शरीर में रह जाती है, तो उससे इस बीमारी से बच सकते हैं। एक चीज़ और जान लीजिए, विटामिन सी जो होता है हमारी बॉडी में स्टोर नहीं होता, इसलिए इसको रोज़ लेना पड़ता है। तो इसलिए विटामिन सी आप खाते रहिए ताकि ये आ, किसी प्रकार की विटामिन सी से रिलेटेड जो डिजीज़ होती है वो ना होने पाए। तो इसका केमिकल नेम आपका है एस्कॉर्बिक एसिड, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है who won the title badminton 2010, तो लिएंडर पेस ने जीता था। तो फ्रेंड्स आपको ये बता दें ये 2010 का पेपर है, तो उसी के हिसाब से यहाँ करंट अफेयर दिया हुआ है। जब अभी वीडियो देख रहे हैं यानी इस प्रेजेंट में जब एग्जाम देने जा रहे हैं आप, तो उस साल का करंट अफेयर्स आपको तैयार होना चाहिए लास्ट वन ईयर का, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये उस समय के अकॉर्डिंग है। लिएंडर पेस को विंबलडन टू थाउजेंड टेन का अवार्ड मिला था। अगला क्वेश्चन है the most abundant gas in the earth atmosphere, तो नाइट्रोजन होता है, 78% के आसपास होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा C. The neighbouring country which has जो उर्द है, मूंग, तूर, दाल जो होता है टू एक्सपोर्ट इज, तो यहाँ पर हो जाएगा म्यांमार, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Sonalika is a high yielding variety seeds, तो ये होता है वीट का, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का, वीट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20, in the capital city of which country disgruntled disgruntled cops hijacked in August 2010 a bus carrying tourist, तो ये हो जाएगा फिलीपींस, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है twenty number, twenty one number, in a recent judgment the Supreme Court it is held that the household voltage stabiliser are, तो ये होता है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स होता है, यहाँ पर देख सकते हैं इससे रिलेटेड था, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 22 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, the declaration of Purna Swaraj was made by the Indian National Congress in the year, तो 1929 में पूर्ण स्वराज की डिमांड की गई थी, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the foundation of Mughal rule in India was laid by the Babur in year, तो ये नाइन्टी सॉरी फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स यानी 1526 में ये किया गया था, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 24 है, when did the Cripps mission arrives in India to find out a formula for Indian independence? तो 1942 में आया था, तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है, who was the editor of periodical Maratha, जो मराठा मैगजीन होती थी, एक प्रकार से पत्रिका होती थी, uh, उसको किसने एस्टेब्लिश किया था? तो बाल गंगाधर तिलक जी ने किया था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 देख लीजिए, who was the first women president of Indian National Congress? यहाँ पर आपको ध्यान रखना, फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट पूछा गया है तो एनी बेसेंट हो जाएगा, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है एनी बेसेंट, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 27 number, the site of Jawahar sorry Jallianwala Bagh हत्याकांड जो हुआ था, मैसेकर हुआ था, लाइज इन, यानी जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो वो अमृतसर में है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है केसरी जो है, आ, केसरी एक प्रकार से न्यूज़पेपर कह सकते हैं, तो ये मराठी में पब्लिश होता था, तो ये कौन सा न्यूज़पेपर था यहाँ देख सकते हैं, तो एक मराठी न्यूज़पेपर था। ऑप्शन ए इसका, सॉरी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, a Marathi newspaper. Option B is the correct answer of this question. Next question है फॉरवर्ड ब्लॉक वाज स्टार्टेड, तो फॉरवर्ड ब्लॉक किस आ, को किसने स्थाप स्टार्ट किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देख सकते हैं, who was the first satyagrahi of the individual satyagrahi launch in 1940? तो यहाँ पर इंडिविजुअल जो सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था विनोबा भावे जी द्वारा, तो यहाँ आंसर हो जाएगा option C Vinoba Bhave. Question number thirty one है, who led the no tax movement of the Bardoli peasant in 1922? तो ये वल्लभ भाई पटेल द्वारा द्वारा किया गया था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है भूला भाई देसाई वॉज, तो भूला भाई देसाई क्या थे? तो ये लीगल लीगल प्रैक्टिशनर थे, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देख लीजिए, Nana Saheb the great hero of 1857 war of independence was या हैड हिज हेडक्वार्टर, इनका हेडक्वार्टर कहाँ था? तो बिठोर में था, इसका सही आंसर हो जाएगा option D. Question number thirty four है, servant of India society was started by, यानी सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा किया गया था, जो कि गांधी जी के गुरु थे, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, अक्टूबर टेन 2010 mark the anniversary of the right to information act, जो आरटीआई आया था वो कौन सा एनिवर्सरी मनाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फिफ्थ, पांचवा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the language of Sangam literature was, जो संगम लिटरेचर का लैंग्वेज क्या था पूछा गया है, तो ये था तमिल, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is known as the grand old man of India. Grand old man in of India किसे जाना जाता है? तो इसको आप जानते हैं दादा भाई नौरोजी जी को जाना जाता है। तो यहाँ ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, grand old man of India Dada Bhai Naoroji को कहते थे, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 38, where would be the proposed Nalanda university be established in Bihar. तो ये राजगीर में एस्टेब्लिश किया गया, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the Hurriyat conference in Kashmir Kashmir is led by, तो किसके द्वारा ये लीड किया गया था? तो सैयद अली शाह गिलानी द्वारा, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। When was the first royal commission on agriculture setup, जो फर्स्ट रॉयल कमीशन एग्रीकल्चर पर स्टैब्लिश किया गया था वो कब किया गया था? तो ये 1927 में किया गया था, 1927 में, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 देख सकते हैं, who was the author of the book India Today. India Today book के लेखक कौन है? तो आर पी दत्त जी हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 42, the political guru of Mahatma Gandhi Gopal Krishna Gokhale ji हैं, अभी हमने बताया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A Gopal Krishna Gokhale was the political guru of Mahatma Gandhi. Next question है Kalsi rock inscription are related to, तो ये किससे रिलेटेड? अशोका से रिलेटेड है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी अशोका। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Mughal ruler who wrote their autobiographies were, कौन थे ये? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाबर और जहांगीर, बाबर और जहांगीर, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45 देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 है आपका the monuments resembling the Taj Mahal was got created by Aurangzeb in Aurangabad. इसका सही आंसर हो जाएगा औरंगाबाद, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Shivaji stationed his capital in the Raigad, Raigad में किया गया था, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 47 number, who among these headed in the interim government force formed in 1946। 1946 में जो इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी वो किसके द्वारा प्रेजाइड की गई थी? तो जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई थी, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
48 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, in matter of inheritance of property who among these स्मृतिकार uh, जो था placed in the widow next to the son, तो ये आपका है याज्ञवल्क्य, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 49, the last Nawab of the Awadh, Awadh का लास्ट नवाब कौन था? तो वाजिर अली शाह थे, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा Wazir Ali Shah. Hunter commission on education, जो हंटर कमीशन बनाया गया था एजुकेशन पर, तो वॉज फॉर्म कब बनाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1882, 1882 में किया गया था, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है the grassland of Argentina is are known as, दो अर्जेंटीना का जो ग्रासलैंड है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको पंपास के नाम से जाना जाता है, नहीं ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Helsinki is the capital of, Helsinki जो है फिनलैंड की कैपिटल है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा फिनलैंड। अगला है 53 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, according to the state forest report 2005, यहाँ पर 2005 के हिसाब से पूछा गया है, प्रेजेंट में 2019 के हिसाब से फॉरेस्ट रिपोर्ट आपको तैयार करना है, ये आपको ध्यान रखना है। <clears throat> यहाँ पर according to the state of forest report 2005, what was the forest covered of the country in terms of the percentage, तो परसेंटेज के हिसाब से आपको बताना है, तो 20.60 है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। On which one of the following longitude is based on Indian standard time, तो आप जानते हैं साढ़े बयासी डिग्री होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा D, eighty two and half. 55 number question देख सकते हैं, which crop among these bring highest foreign earning to India, कौन सी क्रॉप जो है सबसे ज़्यादा अर्निंग हमें देती है? तो ये टी है, यानी चाय है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the river on which Kalagarh dam has been constructed, तो ये रामगंगा नदी पर स्थापित किया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रामगंगा। अगला क्वेश्चन है fifty seven number, in terms of area which Indian state is the largest state, यानी इंडिया में एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है? तो राजस्थान है, आपको जानते हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the two countries separated by McMahon boundaries line, जो मैकमोहन रेखा है वो किसके द्वारा, मतलब किन कंट्री को अलग करते हैं? तो इंडिया और चाइना के बीच में इसका बाउंड्री है। यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं। मैकमोहन रेखा जो भारत और चाइना के बीच की अंतर्राष्ट्रीय रेखा है, रेड क्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान, हिंडनबर्ग रेखा जो है आपका जर्मनी और पोलैंड के बीच की रेखा है, थर्टी एटवीं समानांतर रेखा जो है आपका उत्तर कोरिया और साउथ कोरिया है, मैगिनी नाट जो है लेखा रेखा जो है जर्मनी और फ्रांस के बीच में है। 49वीं जो पैरेलल रेखा है जो आपकी यूएस और कनाडा के बीच में है। और मेन रहीम रेखा रूस और फिनलैंड के बीच में है। और डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में है, जो कि इंडिया और अफ़गानिस्तान के बीच में था, लेकिन अब चूँकि ऑक्यूपाइड कश्मीर जो पाकिस्तान के हाथ में है तो इसलिए इंडिया और सॉरी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में है। अगला देख लेते हैं 59 नंबर क्वेश्चन, जोजिला पास जो है कनेक्ट करता है तो लेह लद्दाख और श्रीनगर, यानी लेह और श्रीनगर को ये कनेक्ट करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लेह और Srinagar. Through which mountain range passes the Konkan railway track, जो कोंकण रेलवे ट्रैक है वो किसके किस माउंटेन रेंज से पास होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेस्टर्न घाट से है संबंधित, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है खादर इज, खादर क्या चीज़ होता है, तो आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा ये नया एलुवियल सॉइल होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा new alluvial soil, option A इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 62 देख सकते हैं, the Indian state producing the largest quantity of mineral oil, तो ये महाराष्ट्र है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सिक्सटी थ्री है who among the following people are sledge for the transportation, तो ये एस्किमो, एस्किमो के द्वारा होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। 64 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, where is arid research centre located, तो एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ लोकेटेड है, तो ये इसका सही जवाब होगा जोधपुर राजस्थान, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A Jodhpur. 65 number the author of Polyandry in the Himalayas, इसके लेखक हैं वाई एस परमार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A Y S Parmar. Next question है the Maiti movement in Uttarakhand is initiated by, तो ये कल्याण सिंह रावत के द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब 67 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, which one of the following is associated with the industrial development of Uttarakhand, तो ये है S I D C U L के द्वारा किया था, नहीं ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है heavy electrical industrial unit of Uttarakhand is located, तो हरिद्वार में लोकेटेड है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा uh, हरिद्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the largest doon in Uttarakhand, तो uttarakhand में सबसे बड़ा जो दून है वो कौन सा है, तो देहरादून है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, 69 का बी। अब 70 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, Where does the river Ganga originate, जो रिवर गंगा है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो ये गौमुख से होती है, तो ऑप्शन इसका सी सही आंसर हो जाएगा, गौमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which river of Uttarakhand the Kisau dam is undergoing construction, तो टोन्स रिवर पर है, यानी ऑप्शन बी इसका, सॉरी ए इसका सही आंसर हो जाएगा, option A Ton. Next question है, who among these English commissioner started land land survey in Uttarakhand, तो लैंड सर्वे uttarakhand में किस कमिश्नर ने स्टार्ट किया था? तो ये ट्रेल द्वारा शुरू किया गया था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ट्रेल। बड़ा खतरनाक नाम होता है इन लोगों का। <laughs> अगला है, who was the first commissioner of Kumaon, Kumaon का फर्स्ट कमिश्नर कौन था? तो गार्डनर जी थे, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Uttarakhand the head of revenue police in district is, जो रेवेन्यू का हेड होता है जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस में, तो वो कौन होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कलेक्टर होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the appointing authority of patwari in Uttarakhand, Uttarakhand में जो पटवारी होते हैं उसकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन होता है? तो कलेक्टर होता है उस जिले का, तो यहाँ पर देख सकते हैं कलेक्टर यानी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर होता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttaranchal came into existence as the separate state carved out of the Uttar Pradesh on, मतलब उत्तर प्रदेश ये अलग होकर के एक नया स्टेट बना था उत्तरांचल के नाम से, तो कब हुआ था? तो नाइन्थ नवंबर 2000 में हुआ था, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। बाद में इसका नाम बदल करके uttarakhand कर दिया गया। 77 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, the right to information act is being enforced in Uttarakhand by, तो uttarakhand में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट किसके द्वारा मतलब इन्फोर्स किया गया? तो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के द्वारा इन्फोर्स किया जाता है, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। 78 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, उत्तरांचल वाज रीनेम्ड uttarakhand. अभी हमने बताया कि उत्तरांचल जो है उसका नाम बाद में बदल करके uttarakhand किया गया था, तो कब किया गया था? तो 29 दिसंबर 2006 को किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 79 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, China peak lies in the district of, जो चाइना पीक कहाँ पर लाई करता है? तो ये नैनीताल, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 देख सकते हैं, in the in Uttarakhand female literacy rate is lowest in district, यानी uttarakhand में जो फीमेल लिटरेसी रेट है वो सबसे ज़्यादा सबसे कम कहाँ पर है? तो उत्तरकाशी में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तरकाशी।
यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 81 देख सकते हैं, the famous fair of Almora, Almora का जो सबसे फेमस फेयर यानी मेला है वो कौन सा है? तो नंदा देवी मेला जो लगता है वो सबसे फेमस है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Hiljatra festival is celebrated in the district. जो हिल यात्रा फेस्टिवल है वो किस डिस्ट्रिक्ट में मतलब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये है आपका पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ में होता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 है, इंडियन नेशनल मिलिट्री एकेडमी जो था was establish in at Dehradun in the year, यानी इंडियन मिलिट्री एकेडमी जो है देहरादून में किस साल यानी किस टाइम पर एस्टेब्लिश किया गया था? तो ये 1932 में एस्टेब्लिश किया गया था, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the army officer of Kumaon regiment who was honoured by the first Paramvir Chakra was the, कौन थे जिनको पहला परमवीर चक्र अवार्ड मिला था? तो मेजर सोमनाथ शर्मा जी थे, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 85 देख सकते हैं, वेयर डज विवेकानंद पर्वतीय कृषि कृषि अनुसंधान केंद्र जो अनुसंधानशाला कहाँ स्थित है? तो विवेकानंद पर, पर्वतीय कृषि अनुसंधानशाला जो है कहाँ पर एग्जिस्ट करता है, यानी कहाँ पर ये लोकेटेड है? तो ये अल्मोड़ा में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A Almora. Next question है, Govind national park is located at district. यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा, Uttarakhand स्पेशल से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो जब भी आप तैयारी करें तो Uttarakhand स्पेशल जो जीके होता है उसको आप अच्छे से पढ़ के जाएं। देखिए इसमें कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये आपका 86 नंबर जो उत्तरकाशी हो जाएगा, इसका उत्तरकाशी में है ये Govind national park. Next question है 87 number, the village women who led the Chipko movement was, जो चिपको मूवमेंट चलाया गया था वो आ, किस के द्वारा शुरू किया गया था? तो ये आ, गौरा देवी हैं, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, गौरा देवी द्वारा ये मूवमेंट चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर 88 देख सकते हैं, besides the Kumbh Mela which fair is celebrated in Uttarakhand after 12 years, यानी जैसा कि आप जानते हैं कुंभ मेला 12 साल पर सेलिब्रेट किया जाता है, उसके बाद कौन सा ऐसा मेला है Uttarakhand में जो एवरी 12 ईयर के बाद जो है सेलिब्रेट किया जाता है? तो नंदा रज्जात यात्रा जो होता है वो हर 12 साल पर सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नंदा रज्जात यात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was the establish the forest research institute, जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है <coughs> वो किस सिटी में एस्टेब्लिश किया जाता है? सॉरी, तो यह है देहरादून, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of these tribes is not found in Uttarakhand. तो जो ट्राइब वाला चैप्टर होता है उसको आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए, कौन कौन से ट्राइब uttarakhand के हैं, कौन कौन से नहीं हैं, वो, वो आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर देखिए उसी तरह क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर भील जो ट्राइब है uttarakhand का नहीं है, बाकी ये तीनों हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। यहाँ पूछा गया कौन सा uttarakhand की ट्राइब नहीं है। 91 देख सकते हैं, among the following who was honoured with the highest civilian award, जिसको कहते हैं भारत रत्न अवार्ड, तो ये गोविंद वल्लभ पंत जी को ये अवार्ड मिल चुका है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which river joins the Alaknanda at Karnaprayag. Karnaprayag में अलकनंदा से कौन जोड़ता है? तो ये है पिंडर, पिंडर रिवर, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 93 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, Bachendri Pal is a well known, तो बछेंद्री पाल काफ़ी रिनाउंड पर्सन है, तो किस एरिया से रिलेटेड है? तो माउंटेनर्स हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सॉरी यहाँ पर ऑप्शन देना भूल है तो ठीक है। अगला है which among the following among the following district which one is the most densely populated, तो ये आपका हरिद्वार है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है दिए गए ऑप्शन के हिसाब से। 96 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो ट्रॉफी था कैरीज कैश अवार्ड, इसमें कितना अवार्ड दिया जाता है? तो 10 लाख रुपए का अवार्ड दिया था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many railway junction will fall on the rail journey route between the Roorkee and Kathgodam via जो है रुद्रप्रयाग सिटी से होकर। ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, इतना कौन याद करता है, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। क्वेश्चन इसका सही हो जाएगा 6, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the highest sorry the height of Tehri dam, जो टेहरी डैम है उसकी हाइट क्या है? तो 260.5 मीटर कह सकते हैं, 260.5 मीटर होता है इसका, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ये भी टफ क्वेश्चन है क्योंकि डैम की हाइट कोई याद करता है, मुश्किल से याद करता होगा कोई, तो ये टफ क्वेश्चन इसको छोड़ देना चाहिए नेगेटिव मार्किंग में। तो इस तरह से क्वेश्चन जो आते हैं वो काफ़ी फैक्चुअल होते हैं, जिसको जनरली हम लोग तैयार नहीं करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। नाइन्टी नंबर नाइन नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, a disaster earthquake occurred on twentieth January two thousand ten. जो uh, 2010 में जो अर्थक्वेक आया था काफ़ी डिजास्टर हुआ था, वो हैती में आया था, जो कि लाखों लोग मर गए थे। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन उस समय करंट अफेयर्स का रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो आया हुआ यहाँ पर, तो हैती होगा इसका ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन यानी इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, which one of the following statement is correct about the Radcliffe line. तो रेड क्लिफ लाइन जो होता है हम जानते हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है, तो it demarcates the boundary between India and Pakistan. तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। तो इस तरह से हमने General Studies के पेपर फर्स्ट को डिस्कस कर लिया, जो कि एपीएस, अ, एपीओ में आया था, असिस्टेंट प्रोसिक्यूटर ऑफिसर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें आया था, उसमें हंड्रेड क्वेश्चन आए थे। इसको हमने डिस्कस कर लिया। इसका pdf आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक हमने Telegram चैनल का दे रखा है, वहाँ पर Telegram चैनल पर सभी pdf आपको मिल जाएंगे। चैनल पर अगर आप नए हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करके चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब, जब भी हम इस तरह का वीडियो आप लोगों के लिए लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल से जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।